वाटर टेंक लाया जाता है इसके अंदर कोई क्रीचर बंद था और उसे कर्णरल रिचर्ड नाम का एक आर्मी ओफिसर अपने साथ लेकर आया था इसलिए जैल्डा और एलिजा को वहाँ से बाहर कर दिया जाता है फिर अगले सीम में हम देखते हैं कि लैब में रिचर्ड घ खून होता है यह देखर वो दोनों ही काफी डड़ जाती है इसके बाद फ्लेमिंग उन दोनों को जल्दी से जल्दी वो लैब साफ करने के लिए कहकर वहां से चला जाता है तवी सफाई करते समय को कटी हुई दो उंगले मिलती है जो किसी और की नहीं बलकि रिचर्ड की ह होती है उन्हें देखर जैल्डा काफी घबरा जाती है और डॉक्टर फ्लेमिंग को बुलाने के लिए जाती है तवी टैंक के अंदर बंद वो क्रीचर दिखाई देता है जो कि बिलकुल इंसान की तरह था इसलिए उसे देखकर वो काफी हैरान होती है अगले दिन फिर से जान के लिए ही उस परहुंस देखती है जब रूमसे बाहर निकलती है और से पूचती है और साथी साथ यह बताती है कि हम दोनों को रिचर्ड ने बुलाया है इसके बाद वो रिचर्ड के पास पहुंसते हैं पहले तो जैल्डा के काले हुनी की विरस उसका मजा बढाता ह है फिर वो उन दोनों को समझाता है कि तुम लैफ साफ करने के लिए यहां से चुप चाप निकल जाया करो क्योंकि लैफ के अंदर जो भी चीज़ है वो बहुत ही खतरनाक है जैसे मैं साथ अफ्रीका की नरी से यहां तक लाया हूं और हम दोनों ने यहां आते समय बहुत एक साथ बिताया है यहां पता चला कि वह चीज़ बहुत ही खतरनाक है अगले सीन में देखते हैं कि एलीजा का धीरे धीरे एक बहुत अच्छा दोस्त बन जाता है क्योंकि एलीजा हर रोज उसके खाने के लिए अंडे लेकर आती है इससे हो काफी खुच रहता है एसके ब पता चलती है कि वह एक स्पाई है यानि की जासूस फिर रगले दिन जब एलीजा लेप में प्रोंस के दो देखती है कि वह पानी से बाहर बंदा हुआ है और काफी घवर जाती है तब यूदि उसे लागातार इलेक्रिक शॉक दे रहा था इसके बाद वहां पर जन्रल सिर्फ को देखकर काफी खुस होता है इस दोरा रिचर्ड उन्हें बताता है कि इसे एमजोन के लोग भगवान समझते हैं लेकिन जानवर से ज्यादा कुछ नहीं है जो पानी में रहता है हाला कि डॉक्टर रोबर्ट उन सब को समझाने की कोशिश करता है कि यह कोई आम ज पानी में डालने के लिए कहता है लेकिन वो उसकी बातों को सुनने से साफ इंकार कर देता है और ऑप्रिशन की परमिशन देर देता है यह वास सुनकर अलीजर बहुत ज्यादा परिसान हो जाती है फिर वो घर पहुंचकर गिल्स से इसवारे में बताती है उनसे मदद मांगती है और उसे क्वीजर के बारे में भी बताती है वो कहते हैं मुझे उसे बचाना होगा लेकिन गिल्स इस चीज़ के लिए निकार कर देता है और वहां से जानी लगता है यससे बहुत ज़्यादा कर पहुंचता है और उसे कहता है कि तुम्हारे सिर्वा मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है और सिर्फ तुम ही हो जिससे मैं बात कर सकता हूं मुझे फ़र्ग नहीं पड़ता है कि तुम किस चीज़ को बचाना चाहती हो लेकिन मैं तुम्हारी मदद करूंगा एस उनकर एलिजा बहुरत ज्यादा फोस होती है अगले सीन में दे जब रिचर्ड के चेविन की सफाय कर रही होती है आझाल एड़ पास पहुंसता है और उससे बद्तुमीजी करने की कोषिछ करता है लेकिन ँचार और यजपो को कर देता है और ना कर देता है और लिए वन मना करनес करता है इसलिए जब गएर चाना कर को वो मर भी गया तो तुम्हें कुछ न कुछ सीखने को ही मिलेगा क्योंकि एक लैब है और मुझे इपना काम खत्म करके जल्दी सी जल्दी यह से जाना है उसकी बादों से रोवर्ट समझ जाता है कि वो कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन डिचर्ड उसकी एक बात नहीं सुनेग लेकिन बाद में डॉक्टर से संद्ध आता है कि तुम बहुत ही स्मार्ट हो फिर वो उसे चावी देता है इसके एलीजा क्रीचर के गले में बंदी हुई चैन खोल देती है फिर रावाठ उसे कुछ दबा देता है जिसे उस क्रीचर के पानी में मिलाना था और सांती साथ तो यह भी बताता है कि उस पानी में एलीजाब को नमक भी डालना पड़ेगा इधर गिल्स लैद तक पहुंचता तो सिक्योरडी गार्ड उसे बाहर ही रोक लेता है उसका ID कार्ड मांगता है लेकिन जब अपनी ID कार्ड दिखाता है तो उस गार्ड को शक हो जाता है क्योंकि गार्ड कॉल पिकप नहीं करता क्योंकि वो गिल्स की ID चेक कर रहा था फिर गार्ड समझ जाता कि गिल्स की ID सेख है इसलिए उसे गन से सूट करने की धंगी देता और गाले से बाहर निकलने के लिए कहता है तबी रॉबर्ट का लगा हुआ वो रशेन बंप फट जाता है चले जाती है तब रॉबर्ट उस गार्ड को भी होस होने के इंजेक्सन लगा देता जिसके बाद वो सब मिलकर उस क्रीचर को लेकर वहां से चले जाती है इस दोरान वो रिचर्ड की नहीं गाली को भी तोड़ देती है हाना कि रिचर्ड उन्हें रोपने की पूरी कुशि करने लगती है यह देखकर एलिसा और गिल्स बहुत ज़्यादा खुस होती है इसके बाद हम लेफ का सीन देखते हैं जहां पर रिचर्ड को वह बंब मिल जाता जिससे लाइट को खराब किया गया था और क्योंकि वह एक रैसियन डिवाइस था और क्रीचर को चुडाने के गिल्स ने भी फ्रेक एडी उसकी थी इसी उसे लगता है कि रैसिन लोगों ने वह पर अटैक किया था और उस क्रीचर को चुडा कर ले गए हैं अगले सीन में रिचर्ड एलिजा और उसकी फ्रेंड जेल्टा से पूछ तास्ट करता कि क्या हुँने कुछ असर देखा जो अजीव लगा हो लेकिन वो दोनों इस चीज़ के लिए साथ इंकार कर देती हैं इसके वाद मुस्ट को देखते हैं जिसका गिल्स धिहान रख रहा होता है लेकिन वह सो जाता है तब वहां से निकल कर गिल्स के रूम में पहुंच जाता है तब उसे गिल्स की बिल्ली पूशिस करता है लेकिन वो उसकी कोई भी बात नहीं सुनता फिर जब एलिसा गिल्स के पास पहुंचती है तो उसकी आहरत देकर काफी ज़्यादा ड़ जाती है लेकिन वो उसे समझाता है तुम मेरी चिंटा ना करो और जाकर उस क्रीचर को ढूंड़ो फिर जब वहां प पर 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 लगे बिल्कुल ठीक हो गए थी और उसके पास पहुंचता है और वहां पर उसे एलिसा के साथ मिलती है इसके बाल और हर लगे चोड़ दिखाता है जो बिल्कुल ठीक हो गए थी और सर पर नए बाल निकल रहे होते हैं वह कहता कि मुझे नहीं परता कि यह गौड है या नहीं लेकिन यह स्पेसल है फिर हम रिचर्ट को देखते हैं इसके पास जर्णल होई पहुंचते हैं उसे कहते हैं अगर 36 गंटे में तुमने उस क्रीचर को नहीं ढूंडा तो तुमार दिन खराब होती जा रहे थी इससे एलिसा बहुत ज़्यादा दुखी होती है और अपनी फ्रेंड जेल्डा को इस वारे में बताती है वह भी उसकी हालत देखकर काफी परिसान हो जाती है और डॉक्टर रोबर्ट को इस चीज़ के वारे में बताने के लिए कॉल करती है ल लेकिन इससे पहले कि उसे जान से मार पाते है वहापा छुपा हुआ रीचर्ड उन लोगों को मार देता है और रोबर्ट के पास पहुंसता है फिर वह उसकी वारे में पूर्चता है और से बहुत ही बुरी तरह से तौचर करने लगता है आला कि पहले तो पूझ नहीं बत साथ इंकार कर देती है और कहते कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता जिसके वो उसे टॉट्सर करने की धंगी देता है और गुस्से से अपनी कटी उंगलियों को फिर से अलग कर देता है क्योंकि वो पूरी तरह से सठ चुकी थी ये सुनकर वहाँ पर बैठा वो उसका हस्बेंड बहुत ज़्यादा ड़ जाता है और रिचरड को बता देता है कि वो क्रीचर ये सों क्रीचर अलिजा के पार में बताती है और रिचरड जब इलीजा की रूम में पहुंचता है तो वहाँ पर उसे कोई भी नहीं मिलता जिससे वो बहुत ज़्यादा परफान हो जाता है तब उसे कैलेंडर पर नोट लेका हुआ मिलता है इससे वो समझता है कि एलिजा उस क्रीचर को नदी में छोड़ने वाली है इसलिए वो वहाँ पहुंच जाता है और गिल्स पर अटेक करके उसे बिहोस कर देता है फिर वो उस क्रीचर और एलिजा दोनों को गंसे सूट कर देता है तब ही रिचर्ड पर गिल्स अटेक करके उसे जमीन पर गिरा देता है और फिर एलिजा के पास पहुंचता है उसी समय देखते ही देखते वो क्रीचर फिर से उट खड़ा होता है और अपने खाव को ठीक कर लेता है इसके बाद वो रिचर्ड के पास पहुंचता जो पीचर को जिन्दा देखकर करफी हैरान होता है और कहता है कि तुम सच में गौड हो उसी समय वो पीचर उसको अटेक करके उसका गला काट देता है इसके बाद वो अलिसा को लेकर पानी में कोच जाता है इसके बाद वो पानी के अंदर अलिसा को किस करता है और उसके कले में बनी हुए निसान को टेश करता है इससे वो निसान मचलियों की तरह गिल्स में बदल जाता है और देखते हैं देखते हैं अलिशा को हो सजाता है फिर हमें गिल्स बताता है कि इसके बाद उन दोनों ने पनी जिंदिगी खुशी खुशी बिताई और इस चीज़ का मुझे पूर विश्पास है और गिल्स के इन कुछ अच्छे सब्दों से इस मूवी की समार्प्री होती है तो दोस्तों अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेशन पसंद आई होती है वीडियो को लाइक होटेगे